हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Money Magic पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे पीसी ज्वेलर्स लिमिटेड। इस वीडियो में हम जानेंगे कि स्टॉक को लेकर यहाँ पे आने वाले टाइम में लॉन्ग टर्म के लिए क्या टारगेट रह सकते हैं और यहाँ पे जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट है कंपनी को लेकर वो सारे डिस्कस करेंगे। तो वीडियो काफ़ी छोटा और इंटरेस्टिंग रहने वाला, आप अंत तक जरूर देखें। उससे पहले मैं आपको बता दूं, यदि आप Share market के टर्म्स जानना चाहते हैं और आप बेस्ट पेनी स्टॉक सर्च कर रहे हैं, दस रुपये, पाँच रुपये, एक रुपये के पेनी स्टॉक, तो आपको लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, आप ज़रूर चेक करें। तो अब बात करें पीसी ज्वेलर्स की, तो ये कंपनी यहाँ पे मैन्युफैक्चर करती है गोल्ड, सिल्वर और डायमंड और यहाँ पे सप्लाई करती है। मार्केट कैप कंपनी का नौ सौ छियासठ करोड़ है और जो बुक वैल्यू है कंपनी का eighty nine, R O E R O C यहाँ पे कंपनी का R O C six point one zero और R O E return on equity one point four six. तो ये यहाँ पे कोई खास R O E R O C नहीं है। फेस वैल्यू दस रुपये है, तो स्टॉक स्प्लिट हो सकता है। ई पी एस माइनस में, प्रॉफिट ग्रोथ माइनस में, सेल्स ग्रोथ माइनस में, तो फंडामेंटल कंपनी के बहुत ही ख़राब है। अब नेक्स्ट देखिए पिछले पाँच छः क्वार्टर का रिजल्ट, तो सेल्स कंपनी की अच्छी खासी यहाँ पे हुई है, लेकिन आप प्रॉफिट देखोगे, प्रॉफिट पिछले तीन क्वार्टर से यहाँ पे कंपनी का कंटिन्यू माइनस में जा रहा है, जो कि गुड साइन नहीं है लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे। उसके बाद बात करें ईयर टू ईयर बेसिस पे, तो ईयर टू ईयर बेसिस में 2018 में जहाँ कंपनी की सेल नौ हज़ार चार सौ छियासी करोड़ थी, वो अभी दो हज़ार छः सौ सत्तर करोड़ के आसपास यहाँ पे पहुँच गई है, यानी कि सेल्स बहुत ही तरी-, ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पे कंपनी की कम हुई है। प्रॉफिट जहाँ फाइव सिक्स सेवन करोड़ था, वो यहाँ पे मात्र सिक्सटी वन करोड़ है, यानी कंपनी का प्रॉफिट भी पिछले तीन चार साल के अंदर बहुत ज़्यादा कम हुआ है। Compound sales growth, stock price, C A G R, ये सारा यहाँ पे डाटा आप देख सकते हैं माइनस में है। बात करें रिजर्व की, तो कंपनी के पास जितना रिजर्व है उतना यहाँ पे बोरोइंग है, तो ये डाटा भी यहाँ पे कंपनी के पक्ष में बिल्कुल नहीं जा रहा है। अब नेक्स्ट है प्रमोटर होल्डिंग, तो प्रमोटर होल्डिंग यहाँ पे प्रमोटर्स ने इंक्रीज किए सितंबर में और दिसंबर 2020 में 46.44% प्रमोटर्स के पास होल्डिंग थी, जो अभी 54.53 हो गई है। तो लॉन्ग टर्म के व्यू से अगर आप ओवरऑल देखोगे तो फंडामेंटल कंपनी के काम नहीं, काम के नहीं है, बिलो एवरेज है, ना आर ओ ई काम है ना आर ओ सी यहाँ पे कोई काम का है। सेल्स ग्रोथ भी कंपनी की घटी है, प्रॉफिट ग्रोथ भी कंपनी की घटी है। तो जो जितना भी डाटा है कंपनी का, बैलेंस शीट है, रिजर्व भी यहाँ पे कंपनी के पास है, लेकिन बोरिंग भी उतनी है। तो ओवरऑल कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग नहीं है, बैलेंस शीट के हिसाब से भी स्ट्रॉन्ग नहीं है। तो लॉन्ग टर्म के लिए आप बिल्कुल इस टाइम पे इस कंपनी के साथ न जाएं। और जो सेकंड बात है कि हम देखें यहाँ पे फॉर शॉर्ट टर्म, तो शॉर्ट टर्म के यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर आप पिछले छः महीने का यहाँ पे चार्ट देखते हो तो कंटिन्यू यहाँ पे आपको स्टॉक के अंदर गिरावट देखने को मिल रही है। तो आप इस टाइम पे अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए भी इस स्टॉक को देखते हो तो कुछ टेक्निकल पैरामीटर यदि यहाँ पे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो तभी इस स्टॉक के बारे में सोचें, अन्यथा इसको अवॉइड करें। बाकी अपने financial advisor से आप किसी भी तरह की अगर पोजीशन लेते हो उसके बारे में ज़रूर एक बार कंसल्ट करें। Thank you.